हेलो फ्रेंड्स, मैं Swati Suhane, welcome back to my channel Indian cooking culture. तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी हेल्दी विंटर स्पेशल मेथी मटर मलाई। क्योंकि विंटर का सीज़न होता है भाजियों का सीज़न, विंटर्स में बहुत सारी भाजी आती हैं, तो इन सभी भाजी को हमें किसी न किसी रूप में तो खाना ही है। तो इसलिए आज हम बना रहे हैं स्पेशल मेथी मटर मलाई की रेसिपी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने मेथी की भाजी ली है। इसे हमें अच्छे से वॉश करना है और इसे क्लीन करके बारीक चॉप करना है। आज की हमारी जो रेसिपी है वो बहुत ही डिलीशियस है। तो चलिए इसे फ्राई करने के लिए पहले हम एक पैन में थोड़ा सा बटर लेंगे। आप चाहें तो इसे फ्राई करने के लिए घी भी ले सकते हैं। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल ताकि बटर जले ना। आज की जो रेसिपी है वो टेस्टी तो है ही, साथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। बटर मेल्ट हो गया है तो अब इसमें जाएगा थोड़ा सा जीरा, दो तीन हरी इलायची, एक इंच दालचीनी और अब इसमें हम ऐड करेंगे दो तीन तेज पत्ता। कुछ खड़े मसाले ऐड करने के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक चॉप की हुई प्याज। यहाँ मैंने चार मीडियम प्याज को बारीक चॉप करके ऐड किया है। अब प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से धीरे-धीरे भूंजेंगे। प्याज हमें गोल्डन ब्राउन कलर तक सेकना है। प्याज हल्की सिक चुकी है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन अदरक कुटा हुआ। आप चाहें तो लहसुन अदरक का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। अब लहसुन अदरक के साथ ही हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए, यहाँ मसाले का कलर कुछ चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप हरी मिर्च। अब सभी मसालों की रॉनेस ख़त्म करने के लिए इसे हम थोड़ा खरा होने तक भूनेंगे। जब सब मसाले अच्छे से सिक जाएं तो गैस की फ्लेम लो कर दें और इसमें बाकी के मसाले अब हम ऐड करेंगे। यहाँ मैंने थोड़ी सी हींग ऐड की है, साथ ही हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी। अब इसमें जाएगी थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ी कश्मीरी मिर्च। साथ ही इसमें जाएगा थोड़ा धना पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर।
सारे मसाले ऐड करने के बाद फटाफट सारे मसालों को मिक्स कर लें और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें। थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करने से मसाले जलते भी नहीं हैं और ये अच्छे से पक जाते हैं। जब मसाले अच्छे से पक जाएं, पानी सूख जाए, तब हम इसमें ऐड करेंगे टोमेटो प्यूरी। मसाले जब अच्छे से भुन जाएं और थोड़ा सा ऑयल सेपरेट होने लगे, तभी इसमें टोमेटो प्यूरी ऐड करें। यहाँ मैंने चार से पाँच मीडियम टमाटर लिए थे और उन्हें बस पीस कर ऐड किया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन फ्रेश मटर। आप चाहें तो मटर को अलग से बॉईल करके भी ऐड कर सकते हैं, बट ये इतने फ्रेश हैं कि बहुत ही जल्दी पक जाएंगे, इसलिए मैंने अभी ऐड कर दिए। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, ताकि मटर भी पक जाए और टमाटर भी जल्दी पककर तैयार हो जाए। अब टमाटर और मटर दोनों को अच्छे से पकाने के लिए गैस की फ्लेम हम लो टू मीडियम ही रखेंगे और इसे 15 से 20 मिनट हम ढककर पकाएंगे। टमाटर और मटर को पकने में लगभग 20 मिनट लगेंगे, क्योंकि जब तक टमाटर अच्छे से पक न जाएं और फिर से इसमें से घी या ऑयल सेपरेट ना होने लगे, तब तक हमें इसे पकाना है। बीच-बीच में इसका ढक्कन हटाकर आपको इसे स्टेयर करना है ताकि मसाला जले ना, और फिर से इसे ढककर पकाना है। और अगर आपको ऐसा लगे कि ये ज़्यादा पकने लगा है, ड्राई होने लगा है, तो थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें बारीक चॉप की हुई मेथी भाजी भी ऐड करेंगे। यहाँ मैंने दो कप फाइन चॉप मेथी भाजी ली है। साथ ही इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे, क्योंकि सारे मसाले मेथी के साथ भी पकेंगे। और मेथी को पकाने के लिए भी लगभग 20 से 25 मिनट आराम से लगेंगे। आप चाहें तो मेथी को खुला भी पका सकते हैं। बस ध्यान रहे कि मेथी भाजी अच्छे से पक जाए और इसका जो कड़वापन है वो हल्का हो जाए, कम हो जाए। इसलिए मेथी भाजी को रेगुलर स्टेयर करते हुए अच्छे से पकने दें। जितनी अच्छी मेथी भाजी पकेगी, इसका कड़वापन कम होगा और भाजी बहुत ही अच्छी सॉफ्ट बनेगी। यहाँ लगभग 20 से 25 मिनट हो चुके हैं। भाजी काफ़ी अच्छी पक चुकी है, मसाले भी पक गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, थोड़ा सा गरम मसाला और लेमन जूस। इस टाइम पर आप इसमें एक अदरक के टुकड़े को जूलियन कट करके भी ऐड कर सकते हैं। अब फिर से सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से भाजी में मिक्स करेंगे और इसे लगभग एक मिनट तक पकाएंगे।
एक मिनट पकाने के बाद अब इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम लो करेंगे और इसमें मलाई ऐड करेंगे। अगर आपके पास घर की फ्रेश मलाई ना हो तो आप मार्केट की फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने थ्री फोर्थ कप घर की फ्रेश मलाई ऐड की है। इसी स्टेज पर अब हम इसमें बारीक चॉप हरा धनिया ऐड करेंगे। एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि क्रीम और धनिया ऐड करने के बाद इसे हल्का सा स्टेयर करना है, गैस की फ्लेम ऑफ कर दें और मलाई को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, अदरवाइज़ ये अपना घी छोड़ देगी और हमारी रेसिपी का टेक्सचर ख़राब हो जाएगा। इसलिए विशेष ध्यान रखें कि हमें मलाई डालने के बाद सब्जी को ज़्यादा पकाना नहीं है। तो ये लीजिए, मेथी मलाई मटर बनकर तैयार है। तो इसी तरह आप भी बनाइए tasty delicious mouth watering methi matar malai की recipe and please share your experience. तो चलिए अब इसे प्लेट भी कर लेते हैं। ये देखिए कितनी डिलीशियस दिख रही है। ये बहुत ही टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। तो इंतज़ार किस बात का, जल्दी से बनाइए स्वादिष्ट मेथी मलाई मटर and please subscribe my channel. Thank you.